तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात करते हैं BHARAT ELECTRONICS LTD की, दैट इज़ BEL। इसके स्टॉक में आज अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, 2.57% की रैली देखने को मिल रही है और ये स्टॉक 109.75 की प्राइस पर चला गया है। तो बहुत ही ब्यूलिश मोमेंटम इस स्टॉक में देखने को मिल रहा है। तो आइए इसके भी latest financial results डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि लास्ट वन ईयर में अच्छी ग्रोथ इसके चार्ट में दिख रही है, 42% की ग्रोथ दिख रही है। तो देख लेते हैं कि इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स कैसे रहे हैं। लेकिन नए आए हो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक ज़रूर कर दें। सो आइए दोस्तों, सबसे पहले इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट ही चेक कर लेते हैं। तो कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स जो हैं वो डिक्लेयर कर दिए हैं और साथ के साथ फाइनल dividend भी जो है वो डिक्लेयर किया है। तो आइए इसके जो नंबर्स हैं थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं और dividend की जो अमाउंट है वो देख लेते हैं। यहाँ पे देखो, इस बैंक कंपनी ने 0.60 पर शेयर के हिसाब से जो dividend है वो देने का फैसला भी किया हुआ है। तो आइए दोस्तों, मेनली बात करेंगे इसके जो रिजल्ट्स हैं वहाँ पे, उन पे फोकस करते हैं कि इसकी नेट इनकम में किस तरह का ट्रेंड देखने को मिला हुआ है। तो सबसे पहले इसकी जो नेट इनकम है that is total income from operations, वो देख लेते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो क्वार्टर फोर में दैट इज़ मार्च 23 में इसकी जो टोटल इनकम आई है 6,456 करोड़ है, जबकि दिसंबर में it was nearly 4,131 crore, March 22 में इट वाज 6,324। तो यहाँ पे देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी और सिक्वेंशियल बेसिस पे भी इसकी इनकम इंप्रूव हो गई है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे माइनर इंप्रूवमेंट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बहुत ही शानदार रिकवरी इसकी टोटल इनकम में देखने को मिली है। मतलब कंपनी के बिजनेस में एक्सपेंशन है। लेकिन दोस्तों ये तो टोटल इनकम हो रही है। अब बात करेंगे कि कंपनी ने एक्सपेंस पे करने के बाद, टैक्स पे करने के बाद प्रॉफिट कितना कमाया है, दैट इज़ नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट इसका बढ़ के 1365 हो गया है। मार्च क्वार्टर में 1141 था। तो यहाँ पे अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इंप्रूवमेंट हो रही है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तो इस बैंक कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो डबल से भी ज़्यादा हो गया है। क्लियरली आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो कंपनी के नंबर्स बहुत ही शानदार रहे हैं in the quarter four. In overall आप देख सकते हो कि नेट सेल्स जो हैं वो 2% के हिसाब से बढ़ी हैं। सेल्स में कोई इतनी ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, लेकिन प्रॉफिट में अच्छा जंप देखने को मिल रहा है, 19% के राउंड जंप देखने को मिला है। एबिटा भी 16% के हिसाब से बढ़ गए हैं on a year on year basis. तो नंबर्स ओवरऑल पॉजिटिव हैं, साथ के साथ कंपनी ने dividend भी दिया है, तो इसीलिए ये स्टॉक आज ब्रेकआउट शो कर रहा है। पहले भी ये स्टॉक ने बहुत ही शानदार रिटर्न्स बना के दिए हैं। लास्ट फाइव डेज में वन पॉइंट सिक्सटी परसेंट की रैली है, जबकि वन मंथ में देखो एट परसेंट के राउंड रैली इसके चार्ट में दिख रही है। स्लोली स्ट्रेटजी ये स्टॉक जो है राइज करता जा रहा है। सिक्स मंथ में तो कोई ज़्यादा रैली नहीं है और टू पॉइंट नाइनटीन परसेंट की रैली है, लेकिन यदि इसके चार्ट को देखो डबल बॉटम फॉर्मेशन के बाद इस स्टॉक में रिवर्सल देखने को मिल रहा है, तो बहुत ही अच्छी इंडिकेशन है ये। और वन ईयर में तो बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स हैं, हम पहले भी बता चुके हैं वन ईयर में 40 परसेंट से ऊपर रिटर्न्स इस स्टॉक ने बना के दिए हैं, नियरली 42 परसेंट के रिटर्न्स हैं, जबकि फाइव इयर्स में भी ये स्टॉक अपने निवेशकों का पैसा डबल से ज़्यादा कर चुका है, 178 परसेंट के रिटर्न्स हैं। तो ये स्टॉक मैक्सिमम देखोगे तो मैक्सिमम लोगों को मालामाल कर चुका है, 49,000 परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न्स इसने मैक्सिमम बना के दिए हुए हैं। तो लॉन्ग टर्म में क्लियरली ये स्टॉक एक multibagger स्टॉक है, हम आपको यही राय देंगे इस स्टॉक को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करो और धीरे-धीरे करके इसमें अकमुलेशन करते रहो, तो लॉन्ग टर्म में ज़रूर अच्छा पैसा बनता रहेगा।